इस 10 मिनट की वीडियो में मैं आपको वॉल टाइप क्रिएट करने का बिल्कुल इजी और क्विक तरीका बताने वाला हूँ, जिसको यूज़ करके आप बहुत आसान तरीके से अपने प्रोजेक्ट में वॉल टाइप्स क्रिएट कर सकते हैं। क्योंकि मैंने देखा है कुछ डायनामो स्क्रिप्ट यूज़ कर रहे होते हैं इस चीज़ के लिए, कुछ फ़िल्टर्स यूज़ कर रहे होते हैं इस चीज़ के लिए, बट मैं इस वीडियो में आपको इतना इजी तरीका बताऊंगा, ना तो आपको कोई प्लगइन्स यूज़ करना पड़ेगा, ना ही कोई स्क्रिप्ट यूज़ करनी पड़ेगी। सिंपल तरीके से आप और बिना किसी मिस्टेक के ये चीज़ को बना सकते हैं। तो, तो बिना टाइम को वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। मैंने यहाँ पर कुछ वॉल बनाई हुई हैं डुप्लीकेट करके। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं यहाँ पर सेलेक्ट करता हूँ तो ये मैंने हंड्रेड एम एम की सॉलिड ब्लॉक, और मैंने कुछ इसकी जो नेमिंग दी है, जो मैंने वॉल को डुप्लीकेट करके इसका नाम दिया है, अगर मैं यहाँ पर आपको दिखाता हूँ तो कुछ इस तरीके से मैंने नाम दिया है। वो आपका एक स्टैंडर्ड हो, हो सकते हैं कुछ भी कंपनी के अकॉर्डिंग, जो भी आपका नेमिंग सिस्टम है आप उसके अकॉर्डिंग इसको नाम दे सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करेगा। तो मैंने यहाँ पर ये कुछ इस तरह से नाम दिया है, जैसे स्टार्टिंग में जी ए यानी कि Gulshad Ansari solid block hundred M M, ठीक है। ये सॉलिड ब्लॉक वन फिफ्टी है, टू हंड्रेड, और ये होलो ब्लॉक दिया है, और ये थर्मल इंसुलेटेड। तो ये तो आप सिंपल सा है, आप इन वॉल्स को बना लेंगे, कोई भी यहाँ से वॉल लेके, सिंपल तरीका है, और उसको डुप्लीकेट बना लेंगे यहाँ से, और इसमें जो थिकनेस लेनी है वो ले सकते हैं, या इसमें अगर कुछ लेयर्स भी आपको ऐड करनी है तो वो भी कर सकते हैं। अब आपको यहाँ पर करना क्या है, मैं यहाँ से डिटेल लेवल फाइन कर देता हूँ पहले। ओके, तो अब आपको यहाँ पर करना क्या है, जैसे ये मेरी वॉल है hundred M M solid block, edit type में जाएंगे, इसको थोड़ा मैं छोटा करता हूँ ऐसे। तो यहाँ पर अगर आप एक ऑप्शन देखेंगे ग्राफिक्स का, तो यहाँ पर ये ब्लैक है, इसको कोई भी कलर दे सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैंने दिया यहाँ पर रेड, और इसका जो पैटर्न रखना है मुझे फिल पैटर्न, वो मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ और मैं करता हूँ इसको सॉलिड ब्लैक, ओके ओके। तो मैंने इसको कलर दिया यहाँ पर एडिट टाइप में, यहाँ पर मैंने इसको रेड कलर और सॉलिड फिल दिया, लेकिन नहीं आया। क्यों नहीं आया? ये हमें यहाँ पर शो करेगा इसमें, जब हम इसको करेंगे यहाँ से कोर्स, तो ये इस तरह से हमें शो करेगा। चलिए मैं इसको पूरा कंप्लीट कर देता हूँ एक एक को सिलेक्ट करके, और इसमें मैं यहाँ पर फील्ड का कलर डाल देता हूँ और सॉलिड फील्ड पैटर्न डाल देता हूँ। ये आप कलर अपने हिसाब से रख सकते हैं, जो भी आप रखना चाहते हैं, जो भी आपका स्टैंडर्ड है, जो भी आप फॉलो कर रहे हैं वैसे रख सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने सबको सॉलिड फिल और अपनी मर्ज़ी से जो भी कलर देना था वो मैंने यहाँ पर इसको दे दिया है। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करेगा, आप जो भी कलर देना चाहते हैं दे सकते हैं। अब आप ये सोचेंगे कि अगर मैंने यहाँ पर इसको कोर्स किया है तो अगर आपके पास प्लान में बहुत सारी चीज़ें हैं जो आप उसको फाइन में दिखाना चाहते हैं तो वो कैसे करेंगे? तो उसके लिए सिंपल है। पहली बात तो जो आपका वॉल टाइप व्यू रहेगा उसके लिए आप एक डुप्लीकेट फ्लोर प्लान क्रिएट करेंगे। कोई भी यहाँ पर जाएंगे डुप्लीकेट या डुप्लीकेट विद डिटेलिंग, ठीक है। अब इस वाले फ्लोर प्लान पे जो आप वॉल टाइप के लिए बना रहे हैं उस पर आप अगर ज़्यादा चीज़ें दिखाते हैं और सबको फ़ाइन दिखाना चाहते हैं, सिर्फ वॉल को नहीं दिखाना चाहते, तो उसके लिए भी कोई इशू नहीं है। आप विजिबिलिटी ग्राफिक में जाएंगे और यहाँ पर हम इसमें वॉल्स को सिलेक्ट कर लेंगे और वॉल्स को बाई व्यू नहीं रखेंगे, यहाँ पर हम कर देंगे इसको कोर्स। ठीक है, तो अगर आपके पास में इसमें बहुत सारी चीज़ें और भी हैं जो आप फ़ाइन में दिखाना चाहते हैं तो वो फ़ाइन में ही दिखेंगी। यहाँ पर आपको फ़ाइन रखना पड़ेगा और जो हमारी वॉल्स हैं वो हमें इस तरह से कोर्स में और कलरफुल देखने को मिलेंगी। ये हो गया। अब मैं आपको इसमें बताता हूँ कि लीजेंड्स इसके कैसे हम बनाएंगे। तो लीजेंड बनाने के लिए मैं चलता हूँ यहाँ पर। देखिए ये कलर जो मैंने यहाँ पर दिए हुए हैं इनको आपको याद रखना है कि हमने यहाँ पर किसको क्या कलर दिया हुआ है। ठीक है, तो लीजेंड्स के लिए मैं व्यू में जाऊँगा और यहाँ पर मैं क्लिक कर देता हूँ लीजेंड्स, और यहाँ पर मैंने क्लिक किया लीजेंड्स और एक लीजेंड बना दिया। ये लीजेंड व्यू आ गया। उसके बाद यहाँ पर मुझे वो वॉल्स लेनी पड़ेंगी, तो उसके लिए हम जाएंगे एनोटेट कंपोनेंट, यहाँ पर हम क्लिक करेंगे लीजेंड कंपोनेंट और यहाँ पर हम वॉल्स में देख लेते हैं, ये रही। तो वॉल्स में जो मैंने उसको नाम दिया था यहाँ पर मुझे उसी नाम का यहाँ पर शो करेगा, ये देखिए। तो नेमिंग आपको जो देनी है वो इसी हिसाब से देनी है। तो फॉर एग्जांपल ये मैंने लिया, इस पर क्लिक किया और आपको कितना बड़ा इसका चाहिए यहाँ पर फ्लोर प्लान और इसकी जो लेंथ है वो कितनी चाहिए आपको, मैं एक एक मीटर के ले लेता हूँ यहाँ पर, जैसे ये लिया। ठीक है, उसके बाद मैंने गया ये वाला ले लिया मैंने फॉर एग्जांपल, उसके बाद मैंने ये वाला ले लिया। तो यहाँ से आप सब ले लेंगे इसी तरीके से, ये मैंने सब ले लिए। तो आप उसको मल्टीपल टाइम्स भी कर सकते हैं, यानी कि मैं अगर चाहूँ तो इसको एक बार यहाँ पर कॉपी कर सकता हूँ। मैं बताऊँगा मैंने कॉपी क्यों किया। अगर मैं नीचे वालों को सिलेक्ट करता हूँ और यहाँ पर इसका डिटेल व्यू जो है मैं फाइन कर देता हूँ, तो यहाँ पर अगर आप इसमें कोई पैटर्न लेते हैं, हैच वगैरह कोई भी, वो देखने को मिलेगा। लेकिन उसके लिए आपको यहाँ पर इसमें हैच अप्लाई करना पड़ेगा। इस वॉल्स में यहाँ पर जाएंगे और एडिट में चलते हैं। तो जैसे फॉर एग्जांपल मैंने कैटेगरी बनी हुई है मेरी, फॉर एग्जांपल यहाँ पर ये सॉलिड ब्लॉक लिया है, फिर होलो ब्लॉक लिया है और फिर इंसुलेटेड ब्लॉक लिया है। तो आप इनको पैटर्न के अकॉर्डिंग डिफाइन कर सकते हैं, क्योंकि जो वॉल टाइप वाला आपका फ्लोर प्लान होगा, जो वॉल टाइप वाली शीट होगी उस पर तो कलरफुल देखने को मिलेगा, लेकिन जो अदर शीट है उसमें आपको पैटर्न देखने को मिलेगा। तो उसको भी डिफाइन कर सकते हैं कि आपको सॉलिड ब्लॉक में किस तरह दिखाना है और होलो ब्लॉक में कैसा और इस वाले ब्लॉक में कैसा। तो मैं यहाँ पर सिंपल सा ले लेता हूँ, जैसे फॉर एग्जांपल ब्रिक लिया मैंने, यहाँ पर ब्रिक कॉमन ले लिया मैंने, जो सॉलिड ब्लॉक था उसमें फॉर एग्जांपल मैंने ब्रिक ले लिया। तो अगर यहाँ पर जाएंगे वॉल टाइप में तो देखिए इसमें यहाँ पर हमें पैटर्न देखने को मिलेगा, क्योंकि एक में लिया तो एक में ही देखने को मिलेगा अभी। तो मैं इसी तरीके से सब में मटेरियल अप्लाई कर देता हूँ, सिलेक्ट करके वन बाय वन।
होलो ब्लॉक के लिए मैं कोई और सा मटेरियल ले लूँगा और इंसुलेटेड ब्लॉक के लिए मैं कोई और सा मटेरियल अप्लाई कर देता हूँ। तो मैंने सबको मटेरियल अप्लाई कर दिए और पैटर्न आ गया होगा उसी के अकॉर्डिंग। अगर मैं वॉल टाइप में जाकर देखता हूँ तो यहाँ पर मुझे देखिए कैटेगराइज हो गया है। ये मेरे होलो ब्लॉक वॉल है। अगर मैं इसको सिलेक्ट करता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एच बी यानी कि होलो ब्लॉक वॉल है ये वाली मेरी दोनों, और ये वाली सॉलिड ब्लॉक वॉल है, और ये हमारा इसमें इंसुलेशन, इंसुलेटेड ब्लॉक वॉल है। तो अब आप इसको पूरा प्रॉपर लीजेंड बना सकते हैं। फॉर एग्जांपल ये मैंने दोनों के प्रीव्यू रख दिए इसे, ठीक। और उसके बाद मैं यहाँ पर टेक्स्ट लिख देता हूँ। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं इसको सिलेक्ट करता हूँ तो ये कौन सी है, एस बी हंड्रेड। तो मैं यहाँ पर इसका डिस्क्रिप्शन लिख देता हूँ। फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पर टाइप किया सॉलिड ब्लॉक वॉल हंड्रेड एम एम, इस तरह से मैंने यहाँ पर इसमें डिस्क्रिप्शन डाल दिया इसका, ओके। और इसको मैं नाम भी दे देता हूँ, कुछ भी टाइप मार्क डाल देंगे हम इसमें। तो पहले तो मैं यहाँ पर इसमें इसको एक रेक्टेंगल में बंद कर देता हूँ, फिर मैं सारे इसी तरह से कर लूँगा। जैसे मैंने फॉर एग्जांपल यहाँ पर लिया ऐसे, और यहाँ पर इसको ऐसे बंद कर देता हूँ मैं। और अगर चाहें तो और इसको इंटरेस्टिंग बनाने के लिए आप ऐसे यहाँ पर मैं एक लाइन और बना देता हूँ। तो जो कलर इसमें है वॉल में, वही कलर मैं यहाँ पर फील्ड रीजन में डाल देता हूँ। एनोटेट में जाएंगे और रीजन में जाएंगे, फील्ड रीजन, और यहाँ पर मैं इसको ऐसे कलर डाल देता हूँ। यहाँ पर मैंने लिया इसको फॉर एग्जांपल डब्लू वन या डब्लू ज़ीरो वन जो भी रखना है, डब्लू ज़ीरो वन वॉल टाइप दे दिया मैंने डब्लू ज़ीरो वन। और यहाँ पर मैं इसका जो फोरग्राउंड का फिल पैटर्न है वो मैं कर देता हूँ यहाँ पर सॉलिड, और इसको कर देता हूँ रेड। तो ये यहाँ पर बन गया है पूरा इस तरीके से। और यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में मैं ऊपर इसमें यहाँ पर लिख देता हूँ डब्लू ज़ीरो वन, ठीक है। ये आप अपने हिसाब से कर सकते हैं जितना भी आपको प्रॉपर तरीके से इसको अच्छा करके बनाना है। मैं इसको डब्लू ज़ीरो वन को यहाँ पर रखता हूँ, इसमें नहीं, यहाँ पर ऐसे इसको थोड़ा सा और सही कर लेता हूँ मैं। तो देखिए मैंने इस तरीके से बनाया। तो जितनी भी ये वॉल्स हैं मैं इन सब का इसी तरीके से लीजेंड्स बना लेता हूँ, पूरा प्रॉपर इसको मैं तैयार कर लेता हूँ। तो देखिए मैंने सबको यहाँ पर सेम कलर दे के और नाम दे दिया है डब्लू वन ज़ीरो टू थ्री। तो आपको यहाँ पर भी ये काम करना पड़ेगा, यहाँ पर सारी वॉल्स को सिलेक्ट करके एडिट टाइप में जाकर और यहाँ पर टाइप मार्क में डब्लू ज़ीरो वन इस तरह से आपको सबको नाम देना पड़ेगा। तो बाद में ये आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। ये चीज़ें आपको बस एक बार ही करनी होगी और अपनी टेम्पलेट बना के रख लेंगे इसको, और उसमें आपको बहुत फ़ायदा रहेगा।
तो यहाँ पर मैंने सबको टाइप मार्क भी दे दिया है, लीजेंड्स भी रेडी हैं और ये चीज़ भी रेडी है। तो अगर आपके पास में कोई भी प्लानिंग है, मैं फॉर एग्जांपल अभी वैसे ही यहाँ पर बना देता हूँ। वॉल आर्किटेक्चरल पर मैंने क्लिक किया और मैंने ऐसे ही वॉल बना ली और मैं इसमें सारी डिफरेंट टाइप्स की वॉल को ले लूँगा। ऐसे ही बना करके रफली कोई भी ड्राफ्टिंग कर लेता हूँ मैं यहाँ पर और वॉल से मैच करा देता हूँ सिंगल सिंगल। तो देखिए मैंने इस तरह से मैच भी करा लिया। अब अगर आप इस पर टैग भी करते हैं, टी जी प्रेस करेंगे या यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं टैग बाय कैटेगरी या एनोटेट से, तो इसके ऊपर आप टैग लगा सकते हैं। बट मुझे मार्क लेना है, ये यहाँ पर अभी मुझे शो कर रहा है जो टाइप नेम है इसका, तो मैं इसको एडिट कर लेता हूँ। इसको सिलेक्ट करेंगे, टैग को एडिट फैमिली में जाएंगे और यहाँ पर मैं एडिट में जाकर इसके लेवल को एडिट करूँगा। मैं यहाँ पर क्लिक करके इसको तो हटा दूंगा मैं यहाँ से और टाइप मार्क ले लूँगा यहाँ से। ये टाइप मार्क आ गया, जो भी होगा उसके अंदर डब्लू ज़ीरो वन टू बोलेगा और ये इसका बॉर्डर आ जाएगा इसके ऊपर जो भी रहेगा। इसको मैं सेव कर लेता हूँ किसी भी नाम से। अब मैं इसको लोड कर लेता हूँ अपने प्रोजेक्ट में। अब यहाँ पर मैं इस पर टैग भी कर सकता हूँ, इसको तो मैं डिलीट कर दूँगा। अब यहाँ पर टी जी प्रेस करेंगे और आप इसमें टैग भी कर सकते हैं इसको, सारी वॉल्स को आप अपने हिसाब से टैग कर सकते हैं। अब यहाँ पर मैं इसको शीट पर रख लेता हूँ, कोई भी मैंने यहाँ पर न्यू शीट ले ली ए वन मैट्रिक के नाम से, ये आ गया। और मैं यहाँ पर ये ले लेता हूँ लेवल वन, और जहाँ कहीं भी रखना है मैं रख सकता हूँ। इसको मैंने क्रॉप नहीं किया था तो यहाँ से मैं इसको क्रॉप कर देता हूँ ऐसे, और इसको जहाँ पर रखना है रख सकते हैं। ये आप शीट अरेंजमेंट अपने अकॉर्डिंग कर लेंगे जो भी करना है। और जो लीजेंड्स बनाए थे हमने वो भी यहाँ पर मैं लेकर आ जाता हूँ। लीजेंड्स को भी मैं यहाँ पर साइड में कहीं पर भी रख लूँगा जहाँ भी रखना चाहता हूँ। तो देखिए कितना इजी हो जाएगा ये काम, क्योंकि ये बहुत मैंने देखे हैं वो कुछ ना कुछ उल्टा सीधा काम कर रहे होते हैं, तो इसमें इतनी बड़ी बात नहीं है, आप इसको ईज़िली कर सकते हैं। तो देखिए ये हमारा प्लान रहेगा यहाँ पर वॉल टाइप का, और यहाँ पर हमारे सारे वॉल टाइप्स हो जाएंगे। क्योंकि कितना भी बड़ा प्रोजेक्ट हो उसमें ज़्यादा वॉल टाइप्स आपको नहीं मिलेंगे, दस भी बहुत मुश्किल होंगे, बहुत ज़्यादा हो जाएंगे। तो अगर दस भी हैं तो वॉल टाइप तो आप बनाएंगे ही बनाएंगे डुप्लीकेट करके, वो इस तरह से बना सकते हैं। तो अगर आपका कोई भी कॉम्प्लिकेटेड प्रोजेक्ट है कोई इसी टॉपिक से रिलेटेड, तो आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं, तो मैं उसके ऊपर फिर से एक वीडियो बना दूंगा। अगर वो और ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है तो उसको ईजी करके मैं आपको बता दूंगा, तो आपको ईजी हो जाएगा। तो इस तरह की चीज़ को आप टेम्पलेट में सेव करके रख सकते हैं और जो भी प्रोजेक्ट पर काम करें वो इस तरह से ईजी से कर लेंगे। तो वीडियो कैसी लगी, अच्छी लगी तो शेयर ज़रूर करें फ्रेंड्स के साथ में, लाइक करें और अपना सजेशन ज़रूर दें कमेंट बॉक्स में, मुझे वेट रहेगा। और अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ में। Thank you.